पंसभा चुनाओं में अब आखरी दौर के लिए नेता ताकर जोग रही हैं जिसके चलते सूबे का सियासी पारा साथवे अस्मान पर है कॉंग्रेस महासची प्रियंका गांधी ने गुरुवार को पीएम मोदी के संसदी शेत्र वारानसी में रोट शो किया प्रियंका गांधी ने रोट शो कर कॉंग्रेस उमीदवारों के लिए वोट मांगे प्रियंका गांधी बुदवार को एयरपोर्ट से सीधे कवीर चौरा के कवीर मट पहुंची कवीर चौरा मट में ही संत कवीर दास जी ने अपना पूरा जीवन बिताया था ये मट कवीर दास जी की सिक्षाओं, संदेशों और यादों का केंद्र है देश भर में कवीर पंथियों और कवीर दास जी को मानने वाले लोगों के लिए कवीर चौरा मट एक मुख्य आकर्शन का केंद्र है 1934 में महतमा गांधी भी इस मट में आये थे बंडे जवाहरलाल नहरू और राष्टर कवीर रविंदरनाथ टैगोर भी अपना डेरा इसी मट को बनाते रहे हैं कवीर चौरा मट जाने के साथ ही सोन भत्र के ओगरा में प्रियंका ने जनसभा को सम्भूदित किया जहां उन्होंने किसानों नौजवानों चोटे व्यापारियों और महिलाओं को मजबूत बनाने पर जोर दिया है बीजेपी सरकार की नीती और नियत पर सवाल उठाते हुए कहा कि हम यूपी में विकास की राजनीती करना चाहते हैं अगर आप कॉंग्रिस की सरकार यूपी में लाते हैं तो दश्यकों बाद ऐसी सरकार देखेंगे जो आपके हित के लिए दिन रात काम करती नजर आएगी प्रियंका ने योवाओं के लिए भरती क्रानती लाने की बात कही ओवरा के बाद प्रियंका ने सकल डीहा में जनसभा को संबोधित किया प्रियंक मोधी के पहुचने से पहले ही बीजेपि को चुनौती देने के लिए कॉंग्रिस महासाशि प्रियंका गांधी काशी में डेरा डाल चुकी है यूपी के अंतिम चरण के चुनाव प्रचार खत्म होने तक प्रियंका गांधी काशी में रहकर कॉंग्रिस के चुनावी प्रचार को धार देंगी। इसके लिए उन्होंने वारानसी के एतिहासे कबीर मठ में तेरा डाल रखा है जहांसे प्रियंका ने काशी ही नहीं बलकि पूर्वानचल को सियासी संदेश देने का दाव चला।